सोसल मीडिया इंफुलेंसर की फैन फॉलोइंग और उनकी कमाई को देख कर आप हर कोई सोसल मीडिया इंफुलेंसर बनना चाह रहा है तो आए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं कि भारत में सोसल मीडिया इंफुलेंसर की भविश कैसा रहने वाला है इसका भोई से जानने से पहले हम जानने के कोशिश करते हैं कि इन्फुलेंसर किसे कहा जाता इन्फुलेंसर वे होते हैं जो सोसल मीडिया जैसे इन्स्टाग्राम, यूटूब, फैस्बूक, ट्विटर, टिक टोक जैसे विविन चैनलों पर अपना फूलोवर और टस्ट बनाया रखा हो और यह ब्रांड के साथ कॉलेब करके और उनके पोडेक्ट को पर्मोट करके पैसे कमाते हैं भारत में सोसल मीडिया एन्फुलेंसर का फ्यूचर जो है वो ब्राइट नजरा रहा है जैसे जैसे इंटरनेट की भृधी हुई है वैसे वैसे सोसल मीडिया प्लेटफोर्म और डिजिटल मार्केटिंग की भृधी हुई है और सोसल मीडिया इंफुलेंसर का डिमांड जो है वो बढ़ता जाना है और तो और अब लोग इसे केरियर के रूप में भी देखने लगे हैं अभी भारत में 536 मिलियन एक्टिव सोसल मीडिया फ्यूजर्स है और वरतमार में भारत में 500 मिलियन डॉलर का इंफुलेंसर मार्केट इंडस्ट्री है जोकि 2025 तक या 500 मिलियन डॉलर का हो जाएगा रिपोर्स के अनुसर पचास परसेंट मार्केटर्स ने कहा कि वो अपने डिजीटल मार्केटिंग बजट का 10% इंफुलेंसर लोगों पर खर्च करते जबकि 10% मार्केटर्स जो हो अपने डिजिटल मार्केटिंग बजट के 40% इन्फुलेंसर पर खर्च करते हैं रिपोर्ट्स ने ये भी बताया कि इंस्टाग्राम का यूज कोंटेंट किरियेटर दोरा सबसे ज़्यादा किया जाता है जो कि वे रेल बनाते हैं वहीं रिपोर्ट्स ने ये भी बताया कि ब्रांड लोग जो है अवलगबग 36.9% वे अपने इंस्टाग्राम पर पर पर्डक्ट पर्मोट करवाते हैं जबकि यूट्यूब पर 20.6% वहीं फेस्बुक पर 18.7% अपना पर्डक्ट का पर्मोट करवाते हैं वहीं एक रिपोर्ट्स के अनुसार 70% भारतियों ने माना है कि किसी इंफुलेंसर द्वारा पर्डक्ट पर्मोट किया हुआ को खरीदने के लिए पर्भावित किया वहीं रिपोर्ट्स ने ये भी बताया कि 37% जो लोग है वह इंटर्टेन्मेंट केटेगरी 28% लाइफस्टाइल और फैसन दोनों को और 21% जो लोग है वह फूट केटेगरी को फोलू करते हैं वहीं डेंट्सू रिपोर्ट्स के अनुसार ब्रांड के लिए 73.6% के साथ इंस्टाग्राम सबसे पसंदिदा प्लेटफोर्म है इसके बाद 14% के साथ यूटूब है 4% ट्विटर 4% लिंक्टेन और 2% ब्लोग है तो आई होप यह छोटी सी वीडियो आप लोगों को अच् सके थांक्स पर वाचिंग मैं वीडियो